Hello everyone, welcome to Dr Rashmi's homoeopathy. Friends, आज हम बात करने वाले हैं ankylosingspondylitis या एएस के बारे में। फ्रेंड्स, ये एक ऑटोइम्यून डिसऑर्डर है और एक बहुत ही गंभीर या क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन है। आज हम पूरे डिटेल में जानेंगे कि ये बीमारी क्या होती है, इसके होने का कारण क्या हो सकता है और साइन एंड सिम्टम्स क्या होते हैं। साथ के साथ इसका मैनेजमेंट कैसे किया जा सकता है, चाहे वो एलोपैथिक Treatment हो, चाहे वो homeopathic treatment हो। साथ के साथ इसका डाइट एंड लाइफस्टाइल चेंजेस क्या कर सकते हैं, सब कुछ हम जानेंगे इसी वीडियो में। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कि ankylosingspondylitis क्या होता है। तो ankylosingspondylitis का मतलब होता है, एंकाइलोजिंग का मतलब हो जाता है फ्यूजन और स्पॉन्डिलाइटिस का मतलब होता है कि आपकी जो रीढ़ की हड्डी है उसका इन्फ्लेमेशन। तो हमारे रीढ़ की हड्डी जो है बनी होती है 33 अलग अलग वर्टिब्रा से। वर्टिब्रास का मतलब बहुत छोटी छोटी हड्डियां होती हैं जो पीछे आप फील भी कर सकते हैं, जो आपको उभार से महसूस होता है आपकी रीढ़ की हड्डी में, उनको बोलते हैं वर्टिब्रास। और उन सभी वर्टिब्रास के बीच में एक डिस्क होता है। तो हमारे पास टोटल 33 वर्टिब्राज होती हैं। गले में, गले की हड्डियों को अगर बात करें तो यहाँ पे 7 होती हैं। उसके बाद चेस्ट में आ जाए तो वहाँ 12 होती हैं। लंबर यानी आपकी जो बैक एरिया होती है वहाँ पे 5 वर्टिब्राज होती हैं और सैक्रम, उसके बाद कॉकिक्स, इतनी वर्टिब्राज 33 वर्टिब्राज होती हैं। और ये जो वर्टिब्राज होती हैं, अगर हम ऐसे समझने की कोशिश करें तो ये 3 फिंगर्स हैं, एक वर्टिब्रा है, उसके बाद ये डिस्क होती है एक, और एक वर्टिब्रा है। तो इस बीमारी में क्या होता है कि ये जो डिस्क होती है इसको ये ये जो बोन्स होती है इतनी ज़्यादा ग्रो कर जाती है कि इस डिस्क को ख़त्म कर देती है। ये डिस्क यहाँ से गायब कर देती है। इसके कारण जो मूवमेंट हो पाता है बॉडी का वो ख़त्म होने लगता है। मतलब ये हुआ कि जो ये हड्डियों के बीच में, दोनों हड्डियों के बीच में आपको डिस्क दिया हुआ है कि आप आराम से मोशन कर पाएँ, चल फिर पाएँ, कोई भी आपको रिजिडिटी महसूस नहीं हो। तो इसके कारण क्या होता है कि हड्डियाँ आपस में जुड़ जाती हैं। तो जितनी भी आपकी वर्टिब्राज होती हैं आपस में जुड़ जाती हैं, इसी को बोला जाता है एंकाइलोजिंग। या अगर एक्सरे की बात करें तो एक्सरे में ये एक बैम्बू स्पाइन की तरह दिखता है। मतलब कि इसके अंदर जो डिस्क होता है, जो सारी हड्डियों के बीच में जो डिस्क दिए हुए हैं हमारी स्पाइनल कॉर्ड में, वो ख़त्म हो जाते हैं। तो ankylosingspondylitis एक क्रॉनिक इन्फ्लामेटरी प्रोग्रेसिव डिसऑर्डर है। प्रोग्रेसिव का मतलब होता है कि ये धीरे धीरे बढ़ने वाली बीमारी होती है। ये आपका सबसे पहले स्टार्ट होता है आपके सैक्रल एरिया से। सैक्रल एरिया होता है आपका जो पेल्विस का एरिया होता है, जो आपकी जो हिप बोन होती है वहाँ से स्टार्ट होता है, और ये आपके हिप बोन और जो रीढ़ की हड्डी है वहाँ के जॉइंट को अफेक्ट करती है। तो सबसे पहली जो शुरुआत होती है, इस लक्षण की शुरुआत की अगर बात करें कि क्या क्या लक्षण होते हैं, तो सबसे पहली चीज़ है कि आपको लोअर बैक पेन स्टार्ट होता है या बहुत तेज़ दर्द हो सकता है कभी-कभी। साथ के साथ रिजिडिटी स्टार्ट होती है, अकड़पन आती है, आपको जकड़न सी आती है, और ये जकड़न सबसे ज़्यादा आपको सुबह महसूस होती है।
तो कई बार ऐसा होता है कि जो हमारी रीढ़ की हड्डी जो अफेक्ट कर रही है, जो हमारी पेल्विक बोन्स है उसको अफेक्ट कर रही है, तो उसके कारण इसको शियाटिका से भी कन्फ्यूजन हो जाती है, क्योंकि इसका जो दर्द होता है जो आपकी जांघें हैं, जो आपकी थाइज उसके पीछे पार्ट से होके जाता है। तो ankylosingspondylitis में सबसे पहला चीज़ है कि इन्फ्लेमेशन होती है, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इसमें आपको पेन रहता है, और तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इसमें रिजिडिटी होती है। रिजिडिटी का मतलब होता है अकड़पन रहता है, और ये अकड़पन सुबह आप सोकर उठेंगे तो बहुत ज़्यादा महसूस होगा और करीब करीब आधे घंटे के अंदर ये कम होता जाता है। जैसे जैसे आप डेली एक्टिविटीज़ करते हैं वैसे वैसे आपको कम महसूस होगा। बहुत सारे पेशेंट आके बताते हैं कि सो के उठने के बाद उनकी हालत बहुत ख़राब रहती है। जब वो धीरे धीरे अपने कामों में लगते हैं, एक्टिविटीज़ परफॉर्म करते हैं या इवन एक्सरसाइज के बाद भी काफ़ी ज़्यादा उनको बेटर फील होता है। तो फ्रेंड्स, जैसे कि ये एक इन्फ्लामेटरी डिसऑर्डर है और एक प्रोग्रेसिव डिसऑर्डर है, तो प्रोग्रेसिव का मतलब होता है कि सबसे पहले आपको लोअर बैक में पेन स्टार्ट होता है, धीरे धीरे करके ये इन्फ्लामेशन आपकी पूरी हड्डी में चला जाता है और बहुत सारे जो पेशेंट्स होते हैं वहाँ पर ये नेक की जो बोन होती है, जो सेवन वर्टिब्राज मैंने बताई, उनको भी अफेक्ट करती है। तो नीचे से शुरू होकर के ऊपर जाने वाली एक बीमारी है जिसके अंदर पूरी जो आपकी रीढ़ की हड्डी है वो जकड़ जाती है, जिसके कारण आपका मोशन, आपका चलना फिरना, आपका काम करना बहुत मुश्किल हो जाता है। साथ के साथ इसमें बोनी जो प्रोमिनेंसेस होती हैं उसमें भी नमनेस होती है, इन पर भी इन्फ्लेमेशन होती है या उनको छूने पे आपको दर्द होता है। तो बोनी प्रोमिनेंसेस का मतलब हुआ जैसे ये ये यहाँ पे हड्डी निकली हुई है, इस यहाँ पे दर्द हो सकता है, या यहाँ पे दर्द हो सकता है, या यहाँ पे दर्द हो सकता है। धीरे धीरे करके आपकी बॉडी के सारे पार्ट को अफेक्ट करती है। ये कॉलर बोन है, कॉलर बोन में बहुत ज़्यादा पेन हो सकता है। तो जितने भी बोनी प्रोमिनेंसेस हैं वहाँ पे पेन होता है। इसके अलावा और पॉइंट्स की बात करें तो इसमें जब ये बीमारी धीरे धीरे बढ़ती जाती है तब आपको सांस लेने में भी परेशानी होती है, क्योंकि जो आपकी बोन्स है यहाँ, जो आपकी रीढ़ की हड्डी यहाँ पे आके ज्वाइन हो रही है, जो रिब्स ज्वाइन हो रही हैं, वहाँ पे भी इन्फ्लामेशन स्टार्ट हो जाती है। इसलिए आप पूरी तरह से सांस नहीं ले पाते हैं क्योंकि जो एक्सपेंशन होता है लंग का वो अफेक्ट हो जाता है। इसके अलावा और सिम्टम्स की बात करें जो धीरे धीरे करके आते हैं वो है कि आपकी आइज़ में इफेक्ट होता है, आपकी आइज़ का विजन अफेक्टेड हो सकता है, आपको धुंधला दिख सकता है या डिजीनेस महसूस हो सकता है, या आंखों में जो यूविया होता है उसकी इन्फ्लामेशन स्टार्ट हो जाती है। तो बेसिकली ये एक बीमारी है जो कि आपके धीरे धीरे करके सारे पार्ट्स को अफेक्ट करती है। आपका हार्ट अफेक्ट हो सकता है, आपकी लंग्स अफेक्टेड हो सकती हैं, आपका पेट खराब हो सकता है। बहुत सारी प्रॉब्लम्स को लेकर के ये बीमारी आती है। और लेकिन जो पांच इंपॉर्टेंट सिम्टम्स हैं जो कि जानने चाहिए आपको, वो है मॉर्निंग रिजिडिटी बहुत ज़्यादा होती है, स्टिफनेस बहुत ज़्यादा होती है, पोस्चर इसमें बहुत ज़्यादा अफेक्टेड होता है। तो पहले इसके कई फेजेस होते हैं, तीन चार फेजेस होते हैं। पहले फेज़ में आपको कोई भी सिम्टम्स नहीं पता चलेंगे, सिर्फ कभी कभार आपको पेन स्टार्ट होता है। दूसरे सिम्टम्स में अगर बात करें तो थोड़ा बहुत स्टिफनेस स्टार्ट होती है, और थर्ड स्टेज में आपको आर्थराइटिस आ जाता है, और फोर्थ स्टेज में पूरी तरह से ये बीमारी इरिवर्सिबल हो जाती है।
मतलब ये बीमारी अब ठीक नहीं हो सकती है अगर ये फोर्थ फेज़ में आ गई। तो धीरे धीरे इसमें क्या होता है कि आपका पोस्चर चेंज होता जाता है। जैसे जैसे ये बीमारी बढ़ती है आपका ये पोस्चर आप आगे की तरफ झुकते चले जाते हैं और पीछे की तरफ जो स्पाइनल कॉर्ड है वो कुबड़ के फॉर्म में आती जाती है। तो अगर हिंदी की बात करें तो हिंदी में इस बीमारी को कुबड़ भी बोला जाता है अगर ये बीमारी सही से ठीक नहीं की जाए तो कुबड़ का फॉर्म भी ये बीमारी ले सकती है। और फ्रेंड्स ये जो बीमारी होती है मोस्टली मेल्स को अफेक्ट करती है। मेल्स और फीमेल्स का रेशियो थ्री इज टू वन है और एक सीरो नेगेटिव आर्थराइटिस है। सीरो नेगेटिव का मतलब होता है इसमें आर्थ जो आपका आर एच फैक्टर है वो नेगेटिव रहता है, जैसे कि सोरियाटिक आर्थराइटिस है या रिएक्टिव आर्थराइटिस है, इसमें आपका आर एच फैक्टर नेगेटिव रहता है लेकिन फिर भी आपको आर्थराइटिस रहता है। और फ्रेंड्स ये बीमारी मोस्टली जो है मेल्स को अफेक्ट करती है। मेल्स और फीमेल्स का रेशियो थ्री इज टू वन है। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करते हैं कि इन्वेस्टिगेशंस क्या क्या कराई जा सकती हैं तो इसमें इन्वेस्टिगेशन में हमेशा आपका जो ई एस आर है वो बढ़ा हुआ आएगा क्योंकि एक इन्फ्लेमेशन है और इसमें सी आर पी लेवल्स भी बढ़े हुए होते हैं। इसके अलावा और भी इन्वेस्टिगेशन अगर कराते हैं, सीटी स्कैन या एक्सरे कराते हैं तो उसमें बैम्बू स्पाइन दिखता है और जितने भी आपकी बोन्स है काफ़ी ज़्यादा फ्यूज्ड हो जाती हैं या कई बार इसमें जो बोन फ्रैक्चर्स भी होते हैं वो भी देखने को मिलते हैं। एक इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें यह है कि इसमें जो आपका पोस्चर है वो बहुत ज़्यादा अफेक्टेड रहता है। फ्रेंड्स अब बात करते हैं इन्वेस्टिगेशंस क्या क्या कराई जा सकती हैं। तो ankylosingspondylitis के केसेस में जो मैंने बताया कि सीरो नेगेटिव होता है तो इसमें आर एच फैक्टर आपका नेगेटिव ही होता है। जो सी आर पी होता है वो बढ़ा हुआ होता है, जो सी रिएक्टिव प्रोटीन्स होते हैं वो बढ़े हुए होते हैं और आपका ई एस आर भी बढ़ा हुआ होता है क्योंकि ये एक इन्फ्लामेशन है। इसके अलावा सी टी स्कैन में या एक्सरे में आपको देखने को मिलेगा कि बैम्बू स्पाइन दिखता है, जैसे लगता है बैम्बू या जो बांस का पेड़ होता है उसके जैसी आपकी हड्डी दिखती है क्योंकि बीच की जो डिस्क होती है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी होती है। अब हम बात करते हैं इसके Treatment की, तो इसका Treatment सिर्फ सिम्टोमेटिक होता है। एलोपैथिक सिस्टम की अगर बात करें तो अगर आपको स्टिफनेस हो रही है उसको रिलैक्स करने के लिए मेडिसिन दी जा सकती हैं, या आपको पेन बहुत ज़्यादा हो रहा है क्योंकि लो बैक पेन बहुत ज़्यादा होता है इसमें, तो अगर आपको लो बैक पेन करीब तीन महीने से लगातार चल रहा है तो ये परेशानी आपको हो सकती है। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि सिम्टोमेटिक Treatment ही दिया जाता है, सिर्फ आपके सिम्टम्स को रिलीव करने के लिए, इसका क्योर नहीं है। और अगर हम बात करते हैं इसके साथ के मैनेजमेंट क्या किया जा सकता है, तो इसके मैनेजमेंट में डाइट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको प्रोटीन रिच डाइट लेनी है क्योंकि आपकी बोन्स स्ट्रॉन्ग रहनी चाहिए। बोन्स में किसी तरह की आर्थराइटिस या इन्फ्लेमेशन अगर हो रही है तो आपको प्रोटीन वाली चीज़ें लेनी चाहिए। साथ के साथ exercise is very much important. बहुत सारे पेशेंट खुद भी बताते हैं कि उनको एक्सरसाइज करके आराम मिलता है, तो एक्सरसाइज करना चाहिए, डाइट अच्छी होनी चाहिए। साथ के साथ बहुत सारे लोगों को हीटिंग पैड से भी रिलीफ मिलता है। जो आपका हॉट वाटर बॉटल आती है उसको भी लेकर के उसकी मसाजिंग कर सकते हैं या उसको मसाजिंग करने के बाद उसको रख करके आप रेस्ट कर सकते हैं। बहुत सारी ये एडिशनल चीज़ें यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अब हम बात करते हैं होम्योपैथिक अप्रोच क्या रहता है। तो फ्रेंड्स अगर आपने मेरी पहले की भी वीडियोस देखी होंगी तो उसमें मैंने बताया है कि जितने भी ऑटोइम्यून डिसऑर्डर्स होती हैं उसका जो Treatment होता है, उसका जो अप्रोच होता है होम्योपैथी में टोटली डिफरेंट होता है।
इसमें जब भी हमारे पास कोई पेशेंट ऑटो इम्यून डिसऑर्डर को लेकर आता है तो उसकी सारी हिस्ट्री ली जाती है, पूरी डिटेल्स ली जाती हैं, उसकी जो प्रेजेंट कंप्लेंट है, उसकी जो पास्ट हिस्ट्री है, प्रेजेंट हिस्ट्री है, फैमिली हिस्ट्री है, डाइट्स उसके कैसी रहती हैं, उसका एपेटाइट कैसा है, हर एक चीज़ को कंसिडर करके, इवन मेंटल सिम्टम्स कैसे हैं, सब कुछ को कंसिडर करके एक कस्टमाइज्ड मेडिसिन दी जाती है या एक कह सकते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन दी जाती है। तो कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन ही एक ऐसी चीज़ है जो बहुत अच्छा इसमें रिजल्ट लेके आती है। लेकिन अगेन मैं कहना चाहती हूँ कि पूरी तरह से ये बीमारी होम्योपैथी भी ख़त्म नहीं कर सकती है। तो होम्योपैथी में बहुत सारे सिम्टम्स में आपको रिलीफ मिल सकता है और बहुत सारी ऐसी मेडिसिन हैं जो पर्टिकुलरली इन सिम्टम्स पे काम करती हैं। एंड अगेन होम्योपैथिक मेडिसिन लेने का आपका फ़ायदा ये है कि बहुत ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव हैं, कोई साइड इफेक्ट इसका नहीं है और अगर लॉन्ग ड्यूरेशन तक भी आप लेते हैं तभी भी आपको कोई परेशानी की बात नहीं होगी। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं कुछ फ्रंट लाइन मेडिसिन की जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ankylosingspondylitis के लिए। तो कुछ फ्रंट लाइन मेडिसिन हैं। सबसे पहली मेडिसिन है हमारे रस्टॉक्स। तो फ्रेंड्स रस्टॉक्स के सिम्टम्स बिल्कुल वैसे ही हैं जैसे ankylosingspondylitisis के सिम्टम्स हैं। मतलब कि सुबह सुबह आपको बहुत परेशानी होती है, जैसे आप काम में बिजी होते हैं, अपना रूटीन स्टार्ट करते हैं, यू फील बेटर, तो अच्छा फील करते हैं अगर आप काम स्टार्ट करते हैं। तो Rhus tox first medicine that is given in cases of any kind of arthritis but particularly in this case of ankylosingspondylititis. तो बहुत अच्छा रिजल्ट इसका रहता है, इसको भी हम थर्टी पोटेंसी में ले सकते हैं। फ्रेंड नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं तो नेक्स्ट मेडिसिन है काली कार्ब। काली कार्ब एक बहुत ही फेमस होम्योपैथी की मेडिसिन है जो बैक पेन में दी जाती है। तो इसमें जो पेशेंट होता है उसको एब्सोल्यूट रेस्ट चाहिए होता है और उसका जो बैक पेन होता है इतना सीवियर होता है कि उसको बहुत ज़्यादा वीकनेस फील होती है। वो कोई भी काम, कोई भी एक्टिविटी वो नहीं कर सकता है, उसको लगता है कि बस वो एक जगह पड़ा रहे। तो अगर ऐसे सिम्टम्स दिखते हैं तो उसमें काली कार्ब देनी है। काली कार्ब को आपको थर्टी पोटेंसी में दिन में तीन बार ले सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं तो नेक्स्ट मेडिसिन है टेल्यूरियम। टेल्यूरियम तब देना है जब आप पेशेंट से पूछते हैं कि कहाँ पे दर्द हो रहा है, तो पेशेंट बताता है कि आपको नीचे, आपकी जो रीढ़ की हड्डी है, रीढ़ रीढ़ की हड्डी के निचले पार्ट से लेकर दोनों थाइस की तरफ ये पेन जाता हुआ लगता है और बहुत सीवियर पेन होता है, तो उन केसेस में हम टेल्यूरियम दे सकते हैं। इसके अलावा कालमिया एक मेडिसिन है जो बहुत अच्छा काम करती है आर्थराइटिस के केसेस में, तो उसमें आपको लेनी है अगर आपको जो पेन है आपकी रीढ़ की हड्डी से हो, होते हुए आपके दोनों पैरों की तरफ जाता है। मतलब पेशेंट आपको बताता है कि पहले तो मुझे सिर्फ यहाँ पे दर्द होता था, रीढ़ की हड्डी में दर्द होता था, अभी ये पेन मुझे दोनों पैरों की तरफ भी जाने लगता है, तो अब दोनों पैर भी अफेक्टेड हो गए हैं, डिसेंडिंग टाइप ऑफ पेन आपको हो रहा है, तो उस केसेस में कालमिया ले सकते हैं। कालमिया को मदर टिंचर या थर्टी पोटेंसी में लेना ज़्यादा अच्छा रहता है। इसके अलावा नेक्स्ट मेडिसिन है Bryonia. Bryonia is one of the greatest medicine for inflammation. शरीर में कहीं पे भी अगर शोध हो रही है, कहीं पे भी इन्फ्लामेशन हो रही है, तो उन केसेस में ब्रायोनिया दी जाती है। ब्रायोनिया में सबसे इंपॉर्टेंट सिम्टम होता है कि पेशेंट वांट टोटल रेस्ट, उसको पूरी तरह से रेस्ट चाहिए होता है, बिल्कुल हिलना डुलना नहीं चाहिए होता है, और साथ में वो जो रेस्ट करता है तो जिन पार्ट में उसको पेन होता है उसकी तरफ ही वो लेट कर लेट करके उसको आराम मिलता है, उसी तरफ प्रेशर देता है तो आराम मिलता है। मतलब अगर उसको राइट साइड में पेन हो रहा है तो राइट साइड को नीचे करके वो लेटता है।
तो ब्रायोनिया को भी थर्टी पोटेंसी में दिन में तीन बार पाँच पाँच बूंदे चार चार बूंदे आप दे सकते हैं। इसमें इन्फ्लेमेशन में भी रिलीफ मिलेगा और पेन में भी रिलीफ मिलेगा। तो ये चार पांच जो मेडिसिन मैंने बताई हैं ये सिर्फ फ्रंट लाइन मेडिसिन हैं जो मोस्टली दी जाती हैं एएस के केसेस में, बट टोटली आपको आपको कौन सी मेडिसिन देनी है ये आपके कॉन्स्टिट्यूशन पर डिपेंड करेगा, ये आपके केस टेकिंग के ऊपर ही डिपेंड करेगा। तो फ्रेंड्स, ankylosingspondylitis एक बहुत ही गंभीर बीमारी है और एक बीमारी ऐसी है जिसका Treatment बहुत मुश्किल है, सिर्फ इसका मैनेजमेंट पॉसिबल है और काफ़ी हद तक अगर जितनी जल्दी इस बीमारी की पहचान की जा सके, जितनी जल्दी इसका Treatment स्टार्ट किया जा सके, उतना ही ज़्यादा अच्छा रहता है, क्योंकि एक समय के बाद इस बीमारी को आ, कवर कर पाना, इस बीमारी को मैनेज कर पाना या इसको रिवर्स कर पाना पॉसिबल नहीं रहता है। तो कई बार ये पेशेंट को के एक्टिविटी को अफेक्ट करता है, पेशेंट को मेंटालिटी को भी अफेक्ट करता है, क्योंकि पेशेंट की जो थिंकिंग होती है वो अफेक्टेड होती है और पेशेंट हमेशा और हमेशा फटीग में रहता है, कोई भी एक्टिविटी को परफॉर्म नहीं कर पाता है। तो I hope कि जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने एएस के बारे में आपसे शेयर किया, जो भी इसके Symptoms को मैंने बताए, आपके लिए बेनिफिशियल होंगे और आपके काम आएंगे। तो अगर आप किसी को जानते हैं जो एएस से प्रभावित है, जिसको एएस की बीमारी है, ankylosingspondylitis की बीमारी है, आप लोग मेरी इस वीडियो को वहाँ शेयर कर सकते हैं, जिससे उनको भी इससे फ़ायदा मिले। तो फ्रेंड्स, ये सारी इन्फॉर्मेशन थी ankylosingspondylitis उसके साइन एंड Symptoms के मैनेजमेंट के बारे में। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक आपने नहीं किया हो। जल्द ही मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ। Thanks for watching.